हेलो फ्रेंड्स तो मैं आज आपको बताने जा रही हूँ शकरकंदी sekne ka सबसे आसान तरीका। तो ये सबसे पहले मैं शकरकंदी धो रही हूँ और अभी मैं इसको सेकूँगी गैस पे। पता है शकरकंदी सर्दियों में ना खाएँ तो अच्छा नहीं लगता, सर्दियों में ही तो मिलती है ये खासकर खाने के लिए। और पानी में, कुछ लोग पानी में बॉईल करते हैं, जैसे गैस कुकर पे सीटी वगैरह लगा लेते हैं, तो उसमें इतना मज़ा नहीं आता, उसमें पानी में ना फीकी सी हो जाती है, टेस्ट नहीं आता, मीठी वाली नहीं रहती फिर। तो इसलिए सबसे पहले मैं देखो इस पर तवा रख दिया नीचे और तवे गैस ऑन कर रखा है और इसके ऊपर मैंने ये जाली रखी है जिस पे वो मोटी वाली रोटी बनाते हो ना, ये वाली जाली है, और इस पर मैं ये शकरकंदी रख रही हूँ। तो मैंने इसको अच्छे से धो ली है और अब इस पर बड़ा सा बर्तन, जितना जाली है ना उतना बड़ा बर्तन होना चाहिए हमारे पास। देखो ये मैं ढक रही हूँ पर ये आ नहीं रहा, थोड़ा कुछ पीस है वो बड़े हैं, तो मैं इनको सेट कर दूँ अच्छे से ताकि पूरा अच्छे से ढक्कन लग जाए। जैसे ऐसे ना बाटी वाला कुकर होता है ना, जिसमें दाल बाटा वो वाली बाटा बनाने वाला कुकर, तो उसमें भी वो सिक जाती है अच्छी, पर मेरे पास वो कुकर है नहीं। तो ये एक मैंने काट के इसमें रख दिया, थोड़ा छोटा कर दिया, फिर भी बड़ी ये लग रहा है। तो एक पीस मैं बाहर निकाल देती हूँ। तो अब ये मेरा जो ढक्कन है वो बराबर आ जाएगा। अब इसको मैं पंद्रह से मतलब आधा घंटा पकने दूँगी। बीच में आधा घंटा पकने के बाद इसको मैंने बीच में एक बार इसको पलट दिया था कि दूसरी साइड से भी पक जाए। अब इसको मैं ऐसे चाकू डाल के चेक कर लूँगी। जो चाकू आर पार होने लग जाता है ना, जैसे अंदर डालूँ तो चाकू चला जाता है अंदर, तब पक जाती है सारी। तो ये पक गई है, मतलब ये बहुत अच्छे ऐसे इसका टेस्ट वैसा लगेगा जैसे हम गांव में चूल्हे पे सेक के खाते थे ना, डिटो वही टेस्ट आता है इसमें। तो ये गर्म है तो मैं इसको कपड़े से पकड़ के निकाल रही हूँ क्योंकि हाथ जलने का, और जब इसका ढक्कन भी हटाते हैं ना तो पूरा अच्छे से पकड़ के हटाना होता है, वरना तो हाथ जल जाता है, बहुत गर्म होता है इसका ढक्कन। ये देखो अच्छे से उबल गई है, जली बिल्कुल भी नहीं है। अंदर से आपको लग रहा हो थोड़ा सा छिलका जला हुआ लग रहा है, बट अंदर से बिल्कुल नहीं जली हुई है और ये बहुत अच्छी लग रही है। वही टेस्ट आएगा जो चूल्हे पे सेक के खाते हैं। आप भी ऐसे ही करिए। अगर मेरा व्लॉग अच्छा लगा तो प्लीज़।